तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो आप सभी का स्वागत है एक न्यू एनिमेशन में जिसका नाम है good bye dragon life. तो चलिए बिना देरी करे स्टार्ट करते हैं आपकी वीडियो को। तो वीडियो के स्टार्टिंग में हम एक बंदे को देखते हैं जो यहाँ पे एक ड्रैगन को मार रहा होता है। यहीं पे ड्रैगन बोलते हैं कि वैसे तो मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं किया, यहाँ तक कि मैंने ह्यूमंस को हमेशा जो है सपोर्ट किया है, लेकिन फिर भी ये लोग मुझे मार रहे हैं। शायद से ड्रैगन की ज़िंदगी में यही सब होता है, लेकिन फिर भी मुझ जैसे महान ड्रैगन की जो मौत है वो इस तरह से तो नहीं होनी चाहिए थी। मैंने गॉड जितनी जो ज़िंदगी है वो जी रखी है। चलो कोई बात नहीं, आसमान से वो आदमी आ जाए जो यहाँ पे सभी आत्माओं को ऊपर ले जाता है और मुझे भी ड्रैगन की जो लाइफ है उससे जो है छुटकारा मिल जाए। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि एक बच्चा यहाँ पे जो है पैदा हो जाता है और ये बच्चा कोई और नहीं, वही ड्रैगन होता है जो रिकार्नेट होके एक बच्चा बन चुका है। यहीं पे इसके माता पिता अपने बेटे को देख के काफ़ी खुश होते हैं और ये बोलते कि फाइनली तुमने अपनी आंखें ओपन करी दी। देखो बेबी, मैं तुम्हारी मम्मी हूँ और ये तुम्हारे डैडी हैं और तुम्हारा नाम आज से डैनियल होगा। फिर हम कुछ टाइम बाद का सीन देखते हैं जहाँ पे डैनियल एक जगह पे खड़ा होता है। तभी जो एरिस होती है वो यहाँ पे आ जाती है और ये बोलते कि चलो घर चलने का टाइम हो गया। यहीं पे डैनियल बोलते कि जब मेरी जिंदगी ड्रैगन लाइफ में खत्म हो गई थी तो मैं यहाँ पे बॉर्न हुआ एक जो है ह्यूमन के रूप में। इस गाँव में वैसे तो खेती की जाती है, इसलिए मैं हर दिन यहाँ पे जो खेती है वो करता हूँ और खेती करने के बाद ही मैं अपने जो पैसे हैं रोटी के उनको जो है निकाल पाता हूँ। और वैसे तो इस गांव के अंदर अगर तुम पंद्रह साल के हो जाते हो तो तुम्हें जो है बड़ा मान लिया जाता है और अभी हाल ही में मैं यहाँ पे सौ साल का हो चुका हूँ, इसलिए मैंने अपने घर को छोड़ दिया है और मैं यहाँ पे अब अकेला रहता हूँ। तभी यहाँ पे डैनियल का भाई बोलते कि डैनियल कल तुम यहाँ पे जो छिपकलियां हैं उनको देखने जाने वाले हो ना? डैनियल बोलते कि हाँ बिल्कुल, आजकल जो लिजार्ड है वो जो है गायब हो जा रहे हैं, मुझे ये सब चेक करके आना है। तभी इसका भाई बोलता है लेकिन ये हमारा काम नहीं है, ये तो गार्ड का काम है ना। तभी डैनियल बोलता है लेकिन आपको पता है कि जो गार्ड्स हैं वो हमेशा हमारे गांव की जो देखभाल है वो करने में व्यस्त होते हैं, इसलिए हमारा भी थोड़ा बहुत फर्ज बनता है उनके काम में जो है हाथ बढ़ाने का, इसलिए मैं जाऊंगा और यहाँ पे चेक करके आऊँगा। फिर नेक्स्ट में डैनियल अपने दोस्तों के पास आया होता है मछली पकड़ के। इसके दोस्त बोलते कि तुमने आज कुछ ज़्यादा ही मछली पकड़ ली है। यहीं पे मलिदा बोलती कि वैसे तुमने कल की जो तैयारी है वो कर ली है क्या? जिस पे डैनियल बोलता है कि देखो मैं हर दिन थोड़ी थोड़ी तैयारी कर रहा कर रहा था, इसलिए अब मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैंने यहाँ पे पूरी तैयारी कर ली है और साथ ही तुम लोगों का शुक्रिया, तुम लोगों ने मेरी काफ़ी हेल्प करी है। जिस पे मेल्डा बोलती है तुम भी तो हमेशा हमारी हेल्प करते हो यहाँ पे ट्रेनिंग करने में, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। फिर डैनियल बोलते हैं कि वैसे मैं सुना है कि तुम लोग यहाँ से जा रहे हो।
तो ये दोनों बोलते कि हाँ हम कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहे हैं ट्रेनिंग करने के लिए, लेकिन हम जल्दी ही अभी आ जाएंगे और तुम्हें कल के लिए ऑल the best. फिर नेक्स्ट सीन में डैनियल मछली को जो है यहाँ पे काट के उसके ऊपर नमक लगा देता है और डैनियल कहता है कि इस जगह पे मॉन्स्टर और जो चोर हैं वो लगातार बढ़ते रहते हैं और हमारे पास इतने जो है सोल्जर नहीं है कि वो पूरे गाँव की देखभाल कर सकें, इसलिए जो गाँव वाले हैं वो भी जो है उनकी हेल्प करते हैं अपने गाँव को प्रोटेक्ट करने में।
तभी
एरिस यहाँ पे आ जाती है और ये बोलती है कि डैनियल मैजिक प्रैक्टिस का टाइम हो गया है, चलो जल्दी से। फिर नेक्स्ट सीन में हम डैनियल को मैजिक प्रैक्टिस करते हुए देखते हैं। यहाँ पे विंड मैजिक से ये सामने वाले टारगेट को उड़ा देता है। तभी डैनियल के टीचर कहते कि तुम हमेशा कमाल का मैजिक करते हो, अब तुम्हें आगे वाले जो स्टेप है उन पे जो है बढ़ जाना चाहिए। तुम्हें यहाँ पे जो मैजिक है और जो हब्स है उनके बारे में जानकारी को अब जो इकट्ठा करना स्टार्ट कर देना चाहिए। फिर नेक्स्ट सीन में हम डैनियल को देखते हैं जो एक ओल्ड मैन के पास खड़ा होता है। ओल्ड मैन बोलते हैं कि इस लड़की का नाम क्रिस्टियाना है और ये भी जो आज से हमारे जो विलेज है उसमें रहेगी। और ओल्ड मैन डैनियल के पास आके बोलते हैं कि देखो ये जो है नोबल है, इसलिए थोड़ा ध्यान से जो बिहेव है वो करना। फिर यहाँ पे क्रिस्टियाना कहती है कि तुमसे मिलके खुशी हुई डैनियल। डैनियल बोलते कि मुझे भी। फिर नेक्स्ट सीन में जो डैनियल होता है वो अपने घर की तरफ जा रहा होता है और ये बोलता है कि वैसे मैं काफी शौक हूँ कि इंसान इस तरह के जो वेदर है उनमें जो है रहते हैं और यहाँ पे वो जिंदा रह पा रहे हैं। फिर नेक्स्ट सीन में डैनियल अपने जो है घर पहुंच जाता है और ये बोलता है कि मैं घर पे आ गया। यहीं पे इसकी मॉम इसका जो बैग है वो उतार लेती है और ये बोलती है कि तुम तो बहुत सारा खाना लेके आए हो आज तो। फिर नेक्स्ट सीन में ये तीनों खाना खा रहे होते हैं। डैनियल बोलते हैं कि आप हमेशा अच्छा खाना बनाती हो। इसकी मॉम बोलती है कि शुक्रिया। यहीं पे डैनियल के जो डैड होते हैं ये बोलते हैं कि मुझे पता है कि तुमने अकेले रहने का फैसला क्यों किया था कि तुम आराम से रह पाओ, लेकिन तुम्हें कुकिंग करने के लिए शादी है वो जो है कर लेनी चाहिए ताकि तुम्हारी जो वाइफ है वो तुम्हारे लिए खाना बना दे और साथ ही तुम दोनों बड़े प्यार से रह पाओ एक साथ। डैनियल बोलते कि जो बड़े भैया हैं उन्होंने भी जो है सेम चीज कही थी, लेकिन अभी मुझे शादी नहीं करनी, मुझे अपनी जो सिंगल लाइफ है उसे जो है एंजॉय करना है थोड़ा बहुत और। तभी डैनियल का छोटा भाई बोलता है कि वैसे कल आप जो यहाँ पे छिपकलियां हैं उनको जो है देखने के लिए जाने वाले हो ना। डैनियल बोलते कि हाँ मैं उस जगह पे जाने वाला हूँ जहाँ पे छिपकलियां रहती हैं। तभी डैनियल की मॉम बोलती है लेकिन वो रास्ता काफ़ी खतरनाक है। डैनियल बोलते कि आप चिंता मत लीजिए, मैं सिर्फ उसके पास जाऊंगा, ज़्यादा अंदर नहीं जाऊंगा। फिर नेक्स्ट डे डैनियल यहाँ पे जाने के लिए तैयार होता है। जो विलेजर होते हैं वो डैनियल को विदा कर रहे होते हैं। यहीं पे जो प्रीस्ट होती है ये बोलती कि जो गॉड की ब्लेसिंग है वो जो है तुम्हारे साथ है। तभी डैनियल की टीचर यहाँ पे आ जाती है और ये बोलती कि देखो डैनियल, मैं तुमको डराना नहीं चाहती, लेकिन मैंने यहाँ पे तुम्हारा फ्यूचर देखा जिसमें कुछ गड़बड़ है, इसलिए अपना ध्यान रखना। यहीं पे जो एरिस होती है वो जो होती है डैनियल को खाने के लिए देती है। फिर डैनियल यहाँ से निकल जाता है और हम देख, देखते हैं कि जो डैनियल होता है वो पहुंच जाता है। फिर डैनियल यहाँ पे पानी में हाथ डालता है और ये कहता है कि मैं समझ गया कि आखिरकार जो यहाँ पे छिपकलियाँ हैं वो यहाँ पे क्यों नहीं रह रही, क्योंकि यहाँ पे जो अर्थ मैजिक है वो जो है काफी बढ़ गया है। यही कारण है कि छिपकलियाँ यहाँ से भाग चुकी हैं। तभी यहाँ पे डैनियल को लगता है कि कोई इसके पास आ रहा है। तभी हम देखते हैं कि ये एक लड़की होती है और ये कहती है कि तुम एक बेवकूफ़ ह्यूमन हो, तुम अकेले आ गए हो। डैनियल बोलते कि हाँ मैं अकेला ही आया हूँ। तो यहाँ पे लड़की कहती कि आखिरकार अब मैं आगे क्या बोलूँ, ये जो होती है अजीब सी हरकतें करने लग जाती है। डैनियल बोलता है कि आखिरकार इसे हुआ क्या है। तभी लड़की बोलती कि देखो मैं तुमसे फाइटिंग करने नहीं आई हूँ। एकदम से हम देखते कि एक मॉन्स्टर लड़की को मारने वाला होता है, लेकिन डैनियल उसका हाथ काट देता है। फिर ये दोनों जो होते हैं एक जगह पे छिपे होते हैं। यहीं पे लड़की बोलती कि आखिरकार ये चीज़ क्या है, जिस पर डैनियल कहता है कि ये जो अर्थ मैजिक से बना हुआ है। फिर डैनियल बोलता है कि देखो यहाँ पे बहुत सारे जो लिजार्ड है वो जो रहा करते थे, लेकिन एकदम से वो गायब हो गए, इसलिए मैं चेक करने आया और अब मैं वजह को जान चुका हूँ कि आखिरकार जो लिजार्ड है वो गायब क्यों हो गए। तभी डैनियल बोलता है कि क्या तुम मैजिक का इस्तेमाल कर सकती हो? तो ये बोलती कि हाँ मैं मैजिक का इस्तेमाल कर सकती हूँ। डैनियल बोलता है ठीक है हम लोग साथ में मिलकर फाइटिंग करेंगे। लड़की बोलती है लेकिन वो मॉन्स्टर तो काफी बड़ा है, मेरा मैजिक इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है कि उसको कोई नुकसान पहुंचा पाए। डैनियल बोलते कि तुम उसकी चिंता मत लो, मैं जो है संभाल लूंगा, बस तुम्हें यहाँ पे उसका जो ध्यान है वो जो है भटकाना है। फिर यहाँ पे लड़की बोलती है ठीक है, और जिसके बाद ये दोनों फाइटिंग करने के लिए जाते हैं। तभी लड़की मैजिक इस्तेमाल करती है और एक मॉन्स्टर को बुला लेती है और मॉन्स्टर मिट्टी वाले मॉन्स्टर को पकड़ लेता है, लेकिन मिट्टी वाला मॉन्स्टर उसे हटा देता है। फिर डैनियल उसी वक्त उसके ऊपर हमला करता है और उसे जो बीच में से काट देता है। तभी मिट्टी वाले मॉन्स्टर की जो मिट्टी होती है वो जो होती है नीचे गिर रही होती है और ये सारी मिट्टी लड़की के ऊपर गिर जाती है। और यहाँ पे डैनियल बोलते कि वैसे तुम ठीक तो हो ना, हो ना? तो लड़की बोलती कि हाँ मैं ठीक हूँ। फिर डैनियल बोलते कि चलो तुम्हारे जो कपड़े हैं पहले उनको जो है चेंज कर दिया जाए ताकि तुम थोड़ी साफ हो जाओ। नेक्स्ट सीन में जो लड़की होती है बोलती कि सही में बहुत अजीब बात है कि तुम मुझसे डरे नहीं डैनियल। डैनियल बोलते कि तुम सारी जो लेपिस है उनसे जो अलग हो जिनको मैं जानता हूँ। फिर लड़की बोलती कि तुम किस तरह के लेफिस को जानते हो? तो डैनियल बोलते कि असल में जिन लेफिस को मैं जानता हूँ वो इंसानों के ऊपर हमला करती रहती हैं। वैसे तुम्हें मैंने आज से पहले विलेज के पास नहीं देखा, तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? लड़की बोलती कि असल में मेरी जो उम्र है वो सत्रह साल हो चुकी है, इसलिए मुझे मेरे घर वालों ने छोड़ दिया था कि मैं अपनी जो पार्टनर है वो ढूंढ लूं। तुम ये भी कह सकते हो कि मैं एक जर्नी पे हूँ कि मुझे अपना जो हस्बैंड है वो ढूंढना है। और वैसे ये जो हमारे गांव का जो है रूल है, इसलिए मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारी जो प्रजाति है वो जो सिर्फ यहाँ पे लड़कियों को ही जन्म देती है, बहुत ही कम होता है कि यहाँ पे वो लोग लड़की को जन्म देते हैं। अगर हम लोगों ने लड़के को जन्म भी दिया तो वो एक इंसान रहेगा, ना कि हमारी तरह लेफिशियन। असल में हमारा जो ग्रुप है उसे जो यहाँ पे जो शराब है वो मिला हुआ है एक जो फीमेल के द्वारा, इसलिए हमारी जो बॉडी है वो इस तरह की है और हमारी बॉडी में पॉइजन भी है, इसलिए मुझे कोई ऐसा पति चुनना होगा जिससे पॉइजन से कोई दिक्कत ना हो। डैनियल बोलते कि ऐसा बंदा ढूंढना सही में काफी मुश्किल होगा। फिर लड़की बोलती कि वैसे मेरे जो मॉम डैड हैं वो भी यहाँ पे जर्नी के द्वारा ही मिले थे।
डैनियल बोलते ये तो काफ़ी अच्छी बात है। लड़की कहती क्या तुम मुझे बच्चों की तरह ट्रीट कर रहे हो? डैनियल बोलते कि ऐसी बात नहीं, मैं सिर्फ यहाँ पे तुम्हें देख रहा था क्योंकि तुम काफ़ी क्यूट लग रही हो। लड़की बोलती कि पक्का तुम मुझे बच्चों की तरह ट्रीट कर रहे हो। डैनियल बोलते कि देखो मेरी जो कुकिंग है वो इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि तुमको ये खाना पसंद आएगा। यहीं पे लड़की खाने को खाती है और ये कहती है कि ये तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है, तुमने इसको कहाँ पे बनाना सीखा? तो डैनियल बोलते कि इसे मेरी मॉम ने मुझे जो बनाना सिखाया था, वो तो बहुत ज़्यादा अच्छा खाना बनाती हैं। तभी सलीना कहती कि वैसे जब भी तुम अपनी फैमिली की बात करते हो तुम्हारे चेहरे पे एक काफ़ी अच्छी स्माइल आ जाती है, लगता है कि तुम अपनी फैमिली से ज़्यादा ही प्यार करते हो। तभी डैनियल उस पल को याद करने लग जाता है जब वो यहाँ पे अकेला था। तभी यहाँ पे सलीना बोलती क्या मैंने कुछ गलत कह दिया? तो डैनियल बोलते कि नहीं तुमने कुछ भी गलत नहीं कहा, मैं अपनी फैमिली से प्यार करता हूँ। फिर नेक्स्ट सीन में ये लोग यहाँ से जा रहे होते हैं। डैनियल बोलते कि मुझे उम्मीद है कि तुम एक अच्छा पार्टनर ढूंढ लोगी। सलीना बोलती कि मैं अपना पार्टनर ढूंढने के लिए साउथ की तरफ जाऊंगी। डैनियल बोलते कि जब तुम्हारी जर्नी खत्म हो जाए तुम जो मेरे गाँव में आना और मैं तुम्हें अपनी जो फैमिली है उससे मिलवाऊंगा। सलीना बोलती कि हाँ बिल्कुल आऊंगी। तो दोस्त कैस्टीनिया को देखते हैं जो यहाँ पे आ जाती है। तभी दो बंदे उसको देखते हैं और ये कहते हैं कि तुम कितनी अजीब हो, तुम यहाँ पे अकेले चल रही हो, तुम्हें डर नहीं लगता क्या? कैस्टीनिया कहते हैं कि नहीं मैं ठीक हूँ, आप देख सकते हो कि मैं कितनी स्ट्रांग हूँ। अब जैसे कैस्टीनिया इनके पूरे सामने आती है, यहाँ पे ये लोग तो देख के ही डर जाते हैं और ये लोग जो है भाग जाते हैं। कैस्टीनिया बोलते कि ये लोग भी डर गए, आखिरकार मैं क्या करूँगी। नेक्स्ट हम डैनियल और ओल्ड लेडी को देखते हैं जो यहाँ पे एरिस को और डैनियल को पोशन बनाना सिखा रही होती है।
नेक्स्ट
ये बोलती कि जो पोशन होता है उसे जो ध्यान से बनाना होता है, अगर तुम किसी चीज़ के साथ मिला के जो पोशन है उसे बना रहे हो तो तुम्हें जो ठीक से बनाना होगा।
ये
अगर तुम्हारी जो मात्रा है वो जो गलत हुई तो हो सकता है कि बंदे की जान चली जाए। और वैसे पोशन का मतलब होता है दवाई। फिर यहीं पे जो डैनियल होता है वो गलती से ज़्यादा जो है मिला देता है केमिकल को और यहाँ पे दवाई खराब हो जाती है। फिर डैनियल बोलता है कि प्लीज़ आप मुझे माफ़ कर दीजिएगा। तभी जो एरिस होती है ये बोलती कि आपको उदास होने की कोई जरूरत नहीं है, आप जो है काफ़ी कमाल कमाल के हैं क्योंकि आप यहाँ पे जो मेडिकल पौधे हैं उनको जो है आप देख सकते हो और साथ ही आप बच्चों के बीच में फेमस हो और साथ ही आप हैंडसम भी हो। डैनियल बोलता है कि तुम्हारा शुक्रिया एरिस, लेकिन यहाँ पे सही में मैं दवाई बनाने में बहुत ज़्यादा बेकार हूँ। तभी ओल्ड लेडी बोलती कि एरिस तुमने काफ़ी अच्छा इसको जो है बनाया है तो इसलिए तुम बाहर जाके खेल सकती हो। एरिस बोलती कि नहीं मैं अपनी मॉम की हेल्प करने के लिए जा रही हूँ। यहीं पे डैनियल बोलता है कि असल में मेरी जो पास्ट लाइफ थी ड्रैगन की उसमें मुझे पोशन की कोई जरूरत पड़ी नहीं, इसलिए मैं यहाँ पे इसको जो बना नहीं सकता हूँ। तभी जो ओल्ड लेडी होती है ये बोलती कि देखो तुम्हारा जो मैजिक है वो जो है टॉप लेवल का मैजिक है, लेकिन तुम जो दवाइयाँ हैं उनको बनाने में काबिल नहीं हो।
लेकिन तुम्हें टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जब हम लोग गलतियाँ करते हैं तभी जो हम सीखते हैं और धीरे धीरे हम लोग जो उस चीज़ को काफ़ी अच्छे से बना सकते हैं, इसलिए तुम्हें टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट सीन में जो डैनियल होता है वो एरिस के घर पे खाना खाने के लिए आया होता है और ये बोलता है कि आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। एरिस के घर वाले बोलते हैं कोई बात नहीं। फिर नेक्स्ट सीन में जो डैनियल होता है वो जो यहाँ पे रनिंग कर रहा होता है। तभी एक लेडी बोलती कि रुक जाओ, क्या तुम रनिंग कर रहे हो? तो डैनियल बोलते कि हाँ मैं रनिंग ही कर रहा हूँ। तभी जो काउ लेडी होती है ये बोलती कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें फ्रेश जो मिल्क है वो पिला सकती हूँ। यहीं पे डैनियल अपने मन में बोलते कि जो ये काउ लेडी है ये जो एक डेमी ह्यूमंस है और ये यहाँ पे रहती हैं और साथ ही अपना जो मिल्क है वो सही बंदों के यहाँ शेयर भी करती हैं। फिर काउ लेडी जो होती है डैनियल को अपना मिल्क देती है और यहाँ पे डैनियल जो होता है मिल्क को पीता है और ये कहते हैं कि तो बहुत टेस्टी है। नेक्स्ट सीन में डैनियल का दोस्त जो होता है बच्चे को ट्रेनिंग करवा रहा होता है।
ठीक है।
यहीं पे डैनियल आ जाता है और ये बोलता है कि मुझे माफ़ करना, मैं लेट हो गया। डैनियल का दोस्त बोलता है कोई बात नहीं, मुझे पता है कि तुम उस ओल्ड लेडी के साथ पढ़ाई कर रहे थे। तभी जो डैनियल होता है वो झाड़ियों की तरफ देखता है और वो कहता है कि शायद से वहाँ पे कोई मॉन्स्टर है।
फिर
नेक्स्ट में हम देखते कि डैनियल शाम को जो दोबारा वहीं पे जाता है और वो आगे जाता है तो वो देखते है कि जो कैस्टिलिया है वो यहाँ पे कैस्टिलिया अपने बाल को सुखा रही होती है। तभी जो डैनियल होता है वो कैस्टिलिया को देख के बोलते हैं कि तुम तो बहुत ज़्यादा सुंदर हो। फिर कैस्टिलिया जो होती है शर्माने लग जाती है। डैनियल बोलते हैं कि मुझे माफ़ करना, लेकिन मुझे बात करना ठीक से नहीं आता है। कैस्टिलिया बोलते हैं क्या तुम अपनी जो आंखें हैं उनको जो बंद नहीं कर सकते हो? जिस पर डैनियल बोलते हैं कि आखिरकार मैं अपनी आंखें बंद क्यों करूं, अगर मैं तुम्हारी खूबसूरती को देख लूंगा तो ये कम थोड़ी हो जाएगी। कैस्टिलिया बोलती क्या तुम्हारे अंदर शर्म नहीं है? जिस पर डैनियल बोलते कि ये जो है भगवान की बनाई हुई चीज है, तो आखिरकार मुझे शर्म क्यों आएगी। तभी कैस्टिलिया से थप्पड़ मार देती है। फिर डैनियल बोलते कि मुझे माफ कर देना। कैस्टिलिया बोलते कोई बात नहीं। फिर डैनियल पूछते कि वैसे तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, मैंने सोचा कि तुम अपने हस्बैंड को ढूंढने के लिए जो साउथ है उस तरफ गई होगी। कैस्टिलिया बोलती कि तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, लेकिन जैसे ही मैं आगे गई बंदे मुझे देख के भागने लग गए। फिर डैनियल बोलते कि अच्छा तभी तुम यहाँ पे मुझसे मिलने आई हो, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, तुम चाहो तो मेरे साथ मेरे जो विलेज है उसमें जो आ सकती हो रहने के लिए। कैस्टिलिया बोलते कि मैं तुम्हारे विलेज में, डैनियल बोलते कि हाँ मेरे विलेज में वैसे भी बहुत सारे जो डमी ह्यूमंस है वो जो रहते हैं। कैस्टिलिया कहते कि तुम्हें पता है ना कि मैं एक मॉन्स्टर हूँ और साथ ही जो इंसान है वो जो मुझसे बहुत ज़्यादा डरते हैं। डैनियल बोलते हैं लेकिन हमारे गाँव में एक जो है काउ लेडी है जो अपना जो मिल्क है वो जो दूसरे बंदों को पिलाती हैं और सही बंदे उनसे काफ़ी खुश रहते हैं। हाँ हो सकता है कि पहली बार के लिए जो बंदे हैं वो तुमसे डरें क्योंकि तुम्हारे पास बहुत ज़्यादा पावर है, लेकिन धीरे धीरे वो जो है तुम्हारे प्रति अपना जो प्यार है वो तुम्हें दिखाएंगे। और साथ ही अगर तुम मेरे गांव में आओगी तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगेगा। कैस्टिलिया बोलती कि मुझे भी तुम्हारे साथ काफ़ी अच्छा लगेगा, तो ठीक है मैं तुम्हारे गाँव में आने के लिए तैयार हूँ। वैसे एक और कारण था जिसकी वजह से मैं तुम्हें ढूंढ रही थी। असल में जो तुम्हारा लाइफ एनर्जी सोर्स है वो जो है काफ़ी अच्छा है, मुझे जो उसे खा के काफ़ी अच्छा लगा, इसलिए मैं तुम्हें ढूंढ रही थी ताकि तुम मुझे दे सको। मैंने आज से पहले इससे जो टेस्टी चीज़ है वो कभी नहीं खाई थी।
डैनियल बोलते हैं कि अगर तुम मेरे साथ मेरे विलेज में रहोगी तो मैं जब चाहे तुमको ये दे सकता हूँ। फिर डैनियल हाथ मिलाता है और अपनी जो पावर है वो जो इसको देता है और इसे काफ़ी टेस्टी लगता है। फिर नेक्स्ट सीन में हम विलेज का सीन देखते हैं, जहाँ पे विलेज में जो मॉन्स्टर होते हैं वो मरे हुए पड़े होते हैं। यहीं पे एडवेंचरर बोलते हैं कि तीन दिन से लगातार यहाँ पे मॉन्स्टर जो है देखे जा रहे हैं और जो मरे हुए होते हैं। तभी एक लड़की बोलती कि यहाँ पे किसी मॉन्स्टर के जो है निशान हैं, जिसपे एक एडवेंचरर बोलता है कि देखने से लगता है कि जैसे ये जो निशान है ये जो है लेमस के हैं, लेकिन वो तो एक डेमी ह्यूमंस है और वो बहुत ख़तरनाक होती है। आखिरकार एक लेमस यहाँ पे क्या कर रही है और साथ ही उसका पर्पस क्या है यहाँ पे ये सब चीज़ें देने का। फिर नेक्स्ट सीन में ये जो होता है एक मीटिंग बुलाता है और ये सारी बातों को इनको जो है बताता है, जिससे बंदे बोलते कि अच्छा ये बात है क्या, जो लेमन्स है वो सही में बहुत ज़्यादा ही खतरनाक है और बहुत ज़्यादा रेयर दिखाई देते हैं और ये लेमन्स तो कुछ ज़्यादा अजीब है, ये जो हम सभी को जो खाना है वो जो ऑफर कर रहा है, इसके बारे में तो सोचना ही होगा। तभी यहाँ पे जो ब्लेड होता है ये बोलते कि देखिए सोचने का सवाल नहीं उठता, हमें जो अपनी जो टीम है उसे जो है तैयार करना होगा और उसे ख़त्म करना चाहिए इससे पहले कि वो हमला कर दे। तभी दूसरे बंदे बोलते कि तुम शांत हो जाओ, हमें पता है कि यहाँ पे जो लेमस है वो हमारे गांव के लिए काफ़ी ख़तरनाक है, लेकिन हमारे पास जो सोल्जर है वो काफ़ी कम है। हमें सबसे पहले जो यहाँ पे कैपिटल है उसको जो मैसेज करना होगा ताकि वो हमें और सोल्जर दे। तो ब्लेड कहता है कि आखिरकार हम लोग इंतजार किसका कर रहे हैं, हमें ये मैसेज भेजना चाहिए। नेक्स्ट सीन में जो डैनियल होता है ये कहता है कि मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि यहाँ पे मॉन्स्टर और जो ह्यूमंस हैं उनके बीच में इतना बड़ा जो है गड्ढा है, लेकिन वो जब यहाँ पे कैस्टिलिया को देखेंगे तो वो लोग खुश हो जाएंगे। तभी यहीं पे जो ओल्ड लेडी होती हैं बोलती हैं कि देखो ब्लेड, मुझे पता है कि तुम पूरे गांव की बहुत ज़्यादा चिंता करते हो, हम इसके लिए तुम्हारा ग्रेटफुल हैं, लेकिन हमें जो लेमस है उसके ऑफर के बारे में सोचना चाहिए, वो हमारे लिए हमेशा जो खाना है वो छोड़ के जाती है, इसलिए हम एकदम से उसके ऊपर हमला नहीं कर सकते। तभी जो एरिस होती है वो यहाँ पे आ जाती है और ये बोलती है कि आपने जो एक्सपेरिमेंट किया था उसका जो रिजल्ट है वो आ चुका है। फिर ऑलरेडी इसको चेक करती है और ये कहती है कि ये हमारे लिए जो है गुड न्यूज़ है, यहाँ पे जो लेमस है वो हमारे लिए एक अच्छा जो संकेत है वो जो है लेके आई है। यहीं पे हम डैनियल को देखते हैं जो बहुत ज़्यादा खुश होता है और कहता है कि अब जो फाइनल स्टेप है वही जो है बाकी रह गया है। फिर जो डैनियल होता है वो जो कैस्टिलिया के पास आता है और ये बोलता है कि हमें फाइनल स्टेप को अब जो है करना होगा। कैस्टिलिया बोलते हैं कि फाइनल स्टेप, तो डैनियल बोलते हैं कि हाँ फाइनल स्टेप। हमारा पहला प्रॉब्लम ये था कि यहाँ पे जो एडवेंचरर है उनको जो है शांत करना और वो तुम्हारे जो ऑफर है उससे जो है शांत हो चुके हैं। कैस्टिलिया बोलती कि ये काम मैंने अकेले नहीं किया, तुमने भी जो है मेरी हेल्प की है। डैनियल बोलता है कि अब हमारा जो फाइनल टच है वो देने का टाइम आ गया है, तो सुनो जो मैं कह रहा हूँ तुम्हें जो वैसा ही करना है। फिर नेक्स्ट सीन में जो ब्लेड होता है ये बोलता है कि देखो हमारे गांव में जो लेपस है वो जो दिखाई दिए हैं, इसलिए हमें अपनी जो तैयारी है उसको जो पक्का करना है।
इसलिए हम लोग आज जो बाहर जाके जो ट्रेनिंग है वो जो करने वाले हैं।
ये
यहीं पे डैनियल सोच रहा होता है कि जो मेरा फाइनल मोमेंट है वो जो बस ठीक होना चाहिए, वरना यहाँ पे चीज़ें गड़बड़ हो जाएंगी।
और यहीं
पे जो ब्लेड है वो भी जो मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि ये इस गांव का एक एडवेंचर है और सभी लोग इसकी काफ़ी इज्जत भी करते हैं। और साथ ही जो प्रीस्ट है उसमें भी जो है बहुत ज़्यादा गड़बड़ है, क्योंकि जो लता है वो जो है कमाल की प्रीस्ट है और यहाँ पे वो इलाज भी कर सकती है और साथ में जो हीलिंग मैजिक है उसे भी कर सकती है।
क्योंकि
और साथ ही इसे जो गॉड के मैसेज हैं वो भी जो मिलते रहते हैं। अगर इसे ऐसा मैसेज मिल गया कि यहाँ पे जो लेपस है वो ख़तरनाक है तो फिर तो इसका रहना नामुमकिन हो जाएगा। उम्मीद है कि जैसा मैंने कैस्टिलिया को बोला था वो वैसा ही करेगी, वरना यहाँ पे चीज़ें ज़्यादा ही ख़राब हो जाएंगी। यहीं पे हम कैस्टिलिया को देखते हैं जो बहुत ज़्यादा ही नर्वस होती है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है।
ये
यहीं पे डैनियल बोलता है कि देखो कल मैं अपनी जान को खतरे में डाल लूँगा और तुम आके मेरी जान को बचा लेना, और तुम मेरी जान बचाओगी वैसे ही तुम्हारा वेलकम हो जाएगा मेरे गांव के अंदर।
और जैसे
फिर नेक्स्ट सीन में सोल्जर कहता है कि एक प्रॉब्लम आ गई है और यहीं पे हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा भालू आ चुका होता है। यहीं पे डैनियल कहता है कि हमें जो भालू है उससे नहीं लड़ना, इसलिए अपनी जान बचाओ और यहाँ पे भागना जस्ट स्टार्ट कर दो। लेकिन हम देखते हैं कि एक लड़का यहाँ पे जो है नीचे गिर जाता है और भालू उसे देख लेता है और उसके पास आ रहा होता है। फिर जो भालू होता है वो इसके ऊपर हमला करने वाला होता है, लेकिन डैनियल और जो यहाँ पे कैस्टिलिया होते हैं वो जो दोनों ही कूद जाते हैं और बच्चे को बचा लेते हैं। लेकिन कैस्टिलिया के ऊपर जो नाखून है वो जो लग जाता है और यहीं पे कैस्टिलिया के पीठ से बहुत ज़्यादा खून भी आ रहा होता है। तभी कैस्टिलिया जो होती है बियर को देखती है और कहती है कि अभी जंगल में जाओ, और जो बियर होता है वो जंगल में चला जाता है। तभी नेक्स्ट सीन में यहाँ पे एक लड़की बोलती है कि इस लड़की ने बस यहाँ पे बियर को अपनी आंखों से देखा और वो जो है जंगल में चला गया। सही में जो इसकी कर्स वाली आंखें हैं वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है। तभी जो ब्लेड होता है वो यहाँ पे तोरा और डैनियल को अपने पास बुलाता है और ये बोलता है कि ये लेपस जो है बहुत ज़्यादा खतरनाक होगी, जिस पे डैनियल बोलते हैं कि नहीं ये हमें नुकसान नहीं पहुंचाएगी। इसके बंदे बोलते कि हाँ उसने जो तुम्हारे बेटे को सेव किया है।
ब्लेड
कहता है लेकिन फिर भी ये जो है काफ़ी खतरनाक मॉन्स्टर होते हैं और हम जो है इनको अपने गांव में नहीं आने दे सकते क्योंकि कुछ भी हो सकता है।
है।
डैनियल बोलते कि मुझे यहाँ पे ऐसी कोई शिक्षा नहीं दी गई है कि यहाँ पे तुम्हारी कोई हेल्प करे और तुम उसे इस तरह से देखो, और इसने जो हमारे गांव वालों को जो ऑफर है वो भी जो दिए थे। तभी ब्लेड कहता है कि आखिरकार तुमने गांव वालों को ऑफर क्यों दिए थे और तुमने इन दोनों की जान क्यों बचाई। तो यहीं पे जो कैस्टिलिया होती है वो कहते कि प्लीज मैं आपसे भीख मांगती हूँ कि आप मुझे अपने गांव में रहने की परमिशन दे दीजिए, क्योंकि जो मेरे फैमिली रूल है उनके कारण मैं यहाँ पे अपने जो फैमिली है उसके पास नहीं जा सकती हूँ, इसलिए मैं चाहती हूँ कि मैं आपके गाँव में रहूँ।
मैं क्योंकि
मैं यहाँ पे ज़्यादा दिन तक नहीं रहूँगी, लेकिन मैंने बहुत सारा जो टाइम है वो जो अकेले सफ़र करके बिताया है, इसलिए मैं चाहती हूँ कम से कम आप मुझे कुछ दिन तक अपने गांव में रहने की जो परमिशन है वो जो है दे दीजिएगा। और रहा आपका सवाल का जवाब कि आखिरकार मैंने इन दोनों को क्यों बचाया है, असल में इन दोनों की भी जो फैमिली है वो होगी, अगर इन दोनों कुछ हो जाता तो यहाँ पे इनकी फैमिली उदास हो जाती। और मैं आपको बता दूं कि मेरे जो डैड हैं वो जो एक इंसान है और मेरी जो मॉम है वो मेरी तरह है और यहाँ पे ये दोनों बहुत ज़्यादा प्यार से रहते हैं। इसलिए मेरा कोई भी इरादा नहीं है कि यहाँ पे मैं किसी इंसान को जो है नुकसान पहुँचाऊँ। तभी हम देखते हैं कि जो प्रिस्ट होती है उसके पास जो गॉड का मैसेज होता है वो आ जाता है। प्रिस्ट बोलती कि अभी अभी मुझे गॉड का जो मैसेज है वो जो है मिला है और गॉड ने मुझसे कहा है कि ये जो है मॉन्स्टर यहाँ पे कोई ईवल नहीं है। तभी यहाँ पे जो कैस्टेलिया होती है वो एकदम से बेहोश हो जाती है। डैनियल बोलते हैं कि जल्दी से इसे गांव में ले चलो। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि इन लोगों ने इसका जो है घर बनाया होता है। कैस्टेलिया बोलते कि ये मेरा घर है, तो ब्लेड कहते हैं कि हाँ ये तुम्हारा घर है, मुझे तुम्हारे बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता है, इसलिए मैंने कुछ जो चीज़ें हैं वो जो थोड़ी सी अलग की हैं। चलो तुम इसे इसे अंदर से चेक कर लो, अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो मुझे तुम बता सकती हो। फिर ये जो है अंदर आती है और इसको सभी जो चीज़ें होती हैं वो जो है काफ़ी अच्छी लगती हैं और ये बोलती कि आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इस अच्छे से घर के लिए।
लिए
ब्लेड बोलते हैं कोई बात नहीं, वैसे भी ये जो मेरा फ़र्ज़ था क्योंकि तुमने मेरे जो बेटे हैं उसको जो है बचाया है और तुम मुझे माफ़ कर देना, मैंने तुम्हारे ऊपर जो वेपन है उसे जो है रख दिया था। तभी एरिस बोलती कि हम लोग लेपस के बारे में कुछ नहीं जानते, इसलिए आप हमें लेपस के बारे में जो ज्ञान है वो दीजिएगा। तो यहाँ पे कैस्टिलिया कहती कि मैं इंसानों के बारे में कुछ नहीं जानती, तो बदले में तुम भी मुझे इंसानों के बारे में बताना। और दोस्त हम डैनियल को देखते हैं जिसने अपनी आत्मा को बाहर निकाल रखा होता है और यहीं पे डैनियल बोलता है कि इस तरीके को इस्तेमाल करे हुए मुझे काफ़ी टाइम हो गया, मुझे इसको इस्तेमाल करने में थोड़ा डर लग रहा था। जिसके बाद जो डैनियल होता है वो जो होता है ड्रैगन वाले फॉर्म में आ जाता है और ऊपर चला जाता है। तभी नेक्स्ट सीन में हम गॉडेस को देखते हैं जो कहती है कि मुझे लगा ही था कि कोई फैमिलियर बंदा यहाँ पे आ चुका है और ओल्ड ड्रैगन तुम्हें देखे हुए काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया, तुम तो मेरे पुराने फ्रेंड हो। डैनियल बोलते कि मुझे भी आपको मिले हुए काफ़ी टाइम हो गया। तभी गॉडेस बोलती कि शायद से कोई बंदा यहाँ पे जो अर्थ है उसके जो रंग है उसमें जो ढल गया है। डैनियल बोलते कि प्लीज़ मुझे इस तरह से परेशान मत करो। गॉडेस कहती कि मैं तुम्हारी बात नहीं कर रही थी, मैं तो लेपस की बात कर रही थी। डैनियल बोलते कि अगर तुमने यहाँ पे जो ऑर्डर है वो नहीं दिया होता तो लेपस जो है विलेज में नहीं रह पाती, सिर्फ तुम्हारी वजह से जो काम है वो जो हो गया। डैनियल कहता है कि वैसे ही सही में काफ़ी कमाल की बात है कि तुमने मुझे यहाँ पे पहचान लिया, जबकि मैं यहाँ पे रीबॉर्न हो चुका हूँ, वो भी एक इंसान के तौर पे। गॉडेस कहती कि जब तुमने मुझे प्रार्थना की थी तभी मैंने जो है तुम्हारी सोल को जो है पहचान लिया था कि तुम ही वही जो है ड्रैगन हो। मैं सही बताऊँ तुम्हें इस तरह से देख के मैं जो है बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो गई, क्योंकि मुझे लगा कि तुम अपनी ज़िंदगी से पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हो। डैनियल बोलते कि हाँ मैं पहले परेशान हो चुका था, लेकिन जब हीरो की तलवार मुझे लगी तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरे पास कुछ नहीं है खालीपन के अलावा, और जिसके बाद मैं ख़त्म हो गया। फिर मैं चला गया इंसानों की दुनिया में। फिर मैंने जाना कि जो इंसान है वो कैसे रहते हैं, वो अपना हर दिन ऐसे जीते हैं जैसे कि वो दिन आखिरी हो। गॉडेस बोलती कि तुम्हारा दिल और तुम्हारी आत्मा लगता है कि बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, ये तो काफ़ी अच्छी बात है। तभी एकदम से जो सरीना होती है उसकी आवाज़ आती है। फिर यहाँ पे डैनियल उठ के देखता कि सरीना यहाँ पे आ चुकी है। डैनियल बोलते कि अगर तुम्हें किसी के रूम में जाना हो तुम्हें जो है पहले नॉक करना चाहिए।
जिस
इस पे सरिया कहती कि मुझे माफ़ कर देना। डैनियल बोलते है कोई बात नहीं। तभी यहाँ पे सेरेना कहती कि तुम आज बहुत ज़्यादा खुश लग रहे हो। डैनियल बोलते कि मुझे मेरे पुराने दोस्त का जो सपना है वो आया था, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और वैसे तुम बताओ आखिरकार तुम यहाँ पे जो है क्या कर रही हो? इस पे सेरेना कहती है क्या तुम भूल गए कि तुमने यहाँ पे आज जो है प्लान बनाया था कि तुम कैस्टेना के साथ और मेरे साथ जो प्लांटिंग करने हैं वो चलोगे। अब तुम ये मत कहना कि तुम भूल गए हो। डैनियल बोलते कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। नेक्स्ट सीन में हम एक लेडी को देखते हैं जो यहाँ पे दरवाजे के सामने खड़ी होती है। तभी यहाँ पे दरवाज़ा खुल जाता है और वो अंदर आ जाती है और ये बोलती कि हेडमास्टर आपके लिए जो मेल है वो आया है।
हेड
मास्टर बोलती कि तुम्हारा शुक्रिया, जो मेल है वो साइड में रख लो, मैं अभी ले लेती हूँ। तभी एक परी जाती है और मेल को उठा के हेडमास्टर को दे देती है।
है।
फिर वो लेडी कहती कि आपको आज का जो मेल है वो पढ़ना चाहिए, आज का मेल सही में बहुत ज़्यादा ही खास है, क्योंकि आज का जो मेल है वो जो कैस्टेना की तरफ से आया है।
क्योंकि
हेडमास्टर बोलती है इसका मतलब तुम्हें भी जो इस मेल को सुनना है।
लेडी
लेडी बोलती कि हाँ, मुझे भी जो लेटर है उसके बारे में सुनना है। आखिरकार जो कैस्टेना है वो हमारे एकेडमी की शान थी, मुझे उसके बारे में जानना है कि वो क्या कर रही है आजकल। हेडमास्टर बोलती ठीक है, मैं इस लेटर को तुम्हारे लिए पढ़ देती हूँ। जिसके बाद हेडमास्टर लेटर को जय खोलती है और यहाँ हम देखते कैस्टीना लिखा होता है कि मास्टर मैं बिल्कुल ठीक हूँ और यहाँ पे जो विलेज वाले बंदे हैं वो भी जो है काफ़ी अच्छे हैं और विलेज में आने के तुरंत बाद ही मुझे जो है एक मॉक बैटल करना पड़ा।
और
तभी यहाँ पे जो मार्लिना होती है ये बोलती है कि तुम शायद से अपना जो मुंह है वही जो है चला सकती हो, तुम्हें तलवारबाजी बिल्कुल नहीं आती है।
जिस
इस पे कैस्टीना कहती है कि ऐसी बात नहीं है, मैंने इसे सीरियस नहीं लिया है। मार्लिना बोलती है ठीक है, तुम इसे सीरियस ले लो और तुम्हें होल्ड बैक करने की कोई जरूरत नहीं है। अब ये सुनते ही जो कैस्टीना होती है वो जो होती है मार्लिना के ऊपर हमला करती है और उसे एक ही बार में हरा देती है। फिर कैस्टीना बोलती कि मार्लिना तुम तलवार जो है काफ़ी अच्छी चलाती हो। तभी यहाँ पे जो एल्बर्ट होता है वो आ जाता है और ये बोलता है कि तुम तो काफ़ी अच्छी तलवारबाजी कर लेती हो। यहीं पे मारिया कैस्टीना कहती कि तुम मेरे साथ लंच करने चलो। कैस्टीना कहती है ठीक है।
जिस
जिसके बाद ये लोग लंच करने के लिए आ जाते हैं। यहाँ पे मारिया कहती कि तुम जो चाहो वो खा सकते हो। तभी एक लड़की बोलती कि आपको जो खाना है ये पसंद नहीं आया, जिस पे कैस्टीना कहती कि ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे खाना जो है बहुत अच्छा लगा है।
की तभी
तभी एल्बर्ट आ जाता है और ये बोलता है कैस्टीना क्या तुम मेरे साथ ड्रिंक करने चलोगी? तब इसके दोनों साथी बोलते हैं कि कैस्टीना तुम मना कर सकती हो, क्योंकि बॉस अगर एक बार पीना शुरू करते हैं तो ये जो सुबह तक नहीं रुकते। और ये लोग बोलते हैं कैप्टन आपको जो है यहाँ पे कैस्टीना को इस तरह से जो परेशान है वो नहीं करना चाहिए। एल्बर्ट बोलते कि मुझे माफ़ कर देना तुम्हें ऑफर करने के लिए। तभी यहाँ पे एल्बर्ट इन दोनों को पकड़ लेता है अपने चेलों को और ये बोलते कि ठीक है आज तुम मेरे साथ चलोगे। नेक्स्ट सीन में जो कैस्टीना होती है वो जो होती है सो रही होती है, लेकिन इसको नींद नहीं आती, तो फिर बाहर आके ये ट्रेनिंग करने लग जाती है। तभी यहाँ पे जो सैरिया होती है ये आ जाती है और ये बोलती कैस्टीना आप जो इतनी रात को ट्रेनिंग कर रही हैं। तो कैस्टिला कहती कि हाँ। तो सैरिया कहती कि अगर आपको बुरा ना लगे तो क्या आप मेरे साथ मेरे घर पे चलना चाहोगे। फिर नेक्स्ट सीन में ये लोग सैरिया घर पहुंच जाते हैं। कैस्टीना बोलती क्या ये तुम्हारा घर है? सैरिया बोलती कि हाँ ये जो मेरा घर है, अच्छा है ना ये। और जिसके बाद ये लोग अंदर आ जाते हैं। यहाँ पे सैरिया कहते कि ये देखो बेड, इस बेड पे मैं सो के अच्छे जो सपने हैं वो जो देखती हूँ, ये बेड बहुत ज़्यादा ही मुलायम है। कैस्टीना बोलती क्या तुम्हें सही में जो बेड है वो अच्छा लगता है, क्योंकि तुम तो एक लेपस हो। ये बोलती कि भले ही मैं एक लेपस हूँ लेकिन मुझे बेड बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, ये बहुत ज़्यादा मुलायम होता है और इसमें सोने में काफ़ी मज़ा आता है और ये काफ़ी गर्म भी होता है। अगर तुम चाहो तो तुम सो के यहाँ पे जो है देख सकती हो। तभी यहाँ पे डैनियल बोलता है कि देखो ये तुम्हारे लिए अच्छा होगा, लेकिन ये एक इंसान के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। लेकिन तभी जो कैस्टीना होती है वो जो होती है बेड के ऊपर लेट जाती है और ये बोलती कि सही में ये तो काफ़ी अच्छा बेड है। सर ये कहते कि ये आइडिया जो है यहाँ पे मिस्टर जो है अल्बर्ट का था। असल में जब मैं यहाँ पे शुरू में आई थी तो मुझे काफ़ी ज़्यादा डर लगता था कि यहाँ पे जो लोग हैं वो मुझे स्वीकार करेंगे कि नहीं करेंगे, लेकिन जैसे जैसे मैं यहाँ पे लोगों के दिल को जानती गई तो धीरे धीरे मेरा जो डर है वो जो है ख़त्म हो गया। यहाँ के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और तुम्हें पता है कि जो मिस्टर एल्बर्ट है उनकी जो वाइफ है वो यहाँ पे जो मिल्क है वो जो है प्रोड्यूस करती है और यहाँ पे मिस्टर एल्बर्ट सभी को उसका जो मिल्क है वो पिलाते हैं और यहाँ पे कंपटीशन भी करते हैं वो। तभी कैस्टीना बोलती कि तुम दोनों अभी अभी कहाँ से आ रहे थे। सर ये कहती है कि जो डैनियल के बड़े भाई हैं और जो डैनियल है वो दोनों ही फिशिंग करने में काफ़ी अच्छे हैं, इसलिए ये लोग जो है अभी तक फिशिंग कर रहे थे और एक बार तो इन लोगों ने जो शार्क है उसे जो है पकड़ लिया था। तभी डैनियल कहता है कि भले जो मेलिडा है वो जो एक सोल्जर हो, लेकिन यहाँ पे उसे स्वीट जो है पसंद है। तभी सैरिया डैनियल को बोलती कि आखिरकार तुम वहाँ पे खड़े क्यों हो, तुम्हें जो हमारे साथ होना चाहिए था। और ये दोनों इसे जो है खींच लेती हैं। फिर हम नेक्स्ट डे के सीन को देखते हैं जहाँ पे डैनियल और सारे बंदे जो होते हैं खड़े होते हैं। तभी एल्बर्ट बोलते हैं कि जिस इसको मिल्क पीना हो वो जो है मुझे बता सकता है, यहाँ पे उसे मिल्क मिल जाएगा। तभी जो कैस्टीना है वो जो है यहाँ पे आ जाती है और साथ में सैरिया भी। तभी जो एल्बर्ट होता है ये बोलते हैं कि वैसे तुम यहाँ पे क्या करने आई हो कैस्टीना। तो कैस्टीना बोलती कि मुझे यहाँ पे तुम्हारी वाइफ का जो प्रोडक्शन है उसे जो है पीना था। तो इसकी वाइफ बोलती है ये तो काफ़ी अच्छी बात है, मैं अभी आपके लिए लेके आती हूँ। और ये चली जाती है मिल्क लाने के लिए। फिर कैस्टीना यहाँ पे मिल्क को पीती है और ये कहती है तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। तभी एल्बर्ट बोलते हैं क्यों ना यहाँ पे मिल्क का जो मुकाबला है वो कर लिया जाए। कैस्टीना बोलती है लेकिन तुमने पहले ही काफ़ी मिल्क पी लिया है और मुझे भी जितना मिल्क पीना था मैंने उतना पी लिया है। तभी यहाँ पे एल्बर्ट कहता है लगता है कि तुमको हारने से डर लगता है। कैस्टीना बोलती है ठीक है मैं यहाँ पे तैयार हूँ, लेकिन बाद में तुम रोना मत और साथ ही तुम ये कंप्लेंट मत करना कि यहाँ पे तुम्हारा जो पूरा मिल्क है वो जो है ख़त्म हो गया। और जिसके बाद इन दोनों का कंपटीशन चालू हो जाता है। सभी लोग इन दोनों को ही देख रहे होते हैं। धीरे धीरे ये जो है यहाँ पे बहुत सारे जो कप है वो जो है खाली कर देते हैं और एल्बर्ट की हालत जो है खराब होने लग जाती है। तभी यहाँ पे एल्बर्ट का साथी बोलता है कि आपको इस तरह से इतना जो मिल्क है वो नहीं पीना चाहिए, ये जो है आपके लिए नुकसान कर सकता है। तभी एकदम से एल्बर्ट जो है नीचे गिर जाता है और यहाँ पे जो एल्बर्ट होता है वो हार जाता है। नेक्स्ट सीन में जो कैस्टीना होती है वो यहाँ पे खड़ी होती है। तभी जो मिल्क लेडी होती है वो आ जाती है और ये बोलती कि मुझे आपको जो एक चीज़ टेस्ट करवानी है। पहले तो मैं ये टेस्ट यहाँ पे अपने पति से करवाती, लेकिन उनकी हालत बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है, तो प्लीज़ आप इस मिल्क को पी लीजिए। ये जो मिल्क है ये जो है मेरी बेटी का है। तो क्रिस्टीना जो होती है उस मिल्क को पीती है और उसे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और ये बोलती कि ये तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। मिल्क लेडी की जो बेटी होती है ये बोलती कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिर हम देखते हैं कि आगे क्रिस्टीना लिखती है कि यहाँ पे सब कुछ जो है ठीक चल रहा है और मुझे यहाँ पे काफ़ी मज़ा आ रहा है। यहीं पे लेडी बोलती कि जो कैस्टीना है उसने यहाँ पे लेपस के साथ जो फ्रेंडशिप है वो कर ली है। फिर नेक्स्ट सीन में हम पार्टी के सीन को देखते हैं जहाँ पे सभी बंदे बात कर रहे होते हैं कि जो कैस्टीना है उसने यहाँ पे जो लेपस है उसके यहाँ दोस्ती कर ली है। तभी यहाँ पे कुछ बंदे बोलते हैं लेकिन वो तो एक मोस्टर है ना। तभी एक लेडी जिसका नाम करसीना होता है वो जो होता है यहाँ पे हेडमास्टर के पास पहुँच जाती है और ये बोलती है क्या तुम मुझे और भी ज़्यादा यहाँ पे जो लेपस है उसके बारे में बता सकती हो। तो हेडमास्टर बोलती कि आखिरकार तुम लेपस के बारे में क्यों जानना चाहती हो, तुम तो पहले एक हाई रैंक की जो मेज है वो जो बन चुकी हो। कैरीना बोलती क्या मैं इसके बारे में जान नहीं सकती हूँ क्या, यहाँ पे वैसे भी जो खतरे हैं वो जो है बढ़ रहे हैं, वो जो मॉन्स्टर है वो बहुत ज़्यादा ही खतरनाक है और यहाँ पे हम इस तरह से उसे खुले में नहीं छोड़ सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे बहुत सारे जो लोग हैं वो भी तो हाल ही में गायब हुए हैं। तभी हेडमास्टर बोलते कि देखो यहाँ पे जो गॉडेस है उन्होंने कह दिया है कि जो लेपस है वो खतरनाक नहीं है, इसलिए तुम अपना जो मुंह है उसे जो है बंद रखो। तभी एक बंदा यहाँ पे आ जाता है और ये बोलता है कि फिर तो मुझे जाके चेक करना होगा कि लेपस खतरनाक है कि नहीं है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते कि सभी जो होते हैं खेती कर रहे होते हैं। तभी जो यहाँ पे सरीना होती है बोलती कि मैंने जो प्लांट है उनको जो लगा दिए हैं। डैनियल बोलते कि तुमने जो प्लांट है उनको जो बिल्कुल भी ठीक से नहीं लगाया, वो सारे के सारे ज़मीन के ऊपर हैं। तुम्हें यहाँ पे क्रिस्टीना से कुछ सीखना चाहिए, ये जो है काफ़ी अच्छा काम कर रही है। तभी एक सोल्जर आता है और ये बोलते हैं कि विलेज गेट पे चलो। फिर नेक्स्ट सीन में ये सभी जो होते हैं विलेज गेट पे आ जाते हैं। यहीं पे वो बंदा आया होता है और ये बोलते हैं कि मैं यहाँ का जो हूँ चीफ हूँ और मैं तुम लोगों से मिलने के लिए आया हूँ। फिर वो बंदा डैनियल को देख के बोलता है कि अच्छा तुम ही डैनियल हो, यहाँ पे तुमने ही एक जो लेपस है उसे जिस विलेज में लेके आए हो। डैनियल बोलते कि हाँ, जिस पे वो बंदा बोलते कि देखो हमारे किंग ने इस ज़मीन को जो है तुम लोगों को दिया है, इसलिए हमारी जिम्मेदारी बनती कि हम लोग सभी खतरनाक चीज़ों को यहाँ पे जो है दूर रखें। तभी विलेज की जो मेज होती है ये बोलती है लेकिन यहाँ पे गॉडेस ने कह रखा है कि लेपस बिल्कुल भी खतरनाक नहीं है। वो बंदा बोलता है ठीक है मैं समझ गया, लेकिन ये जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि यहाँ पे हम सभी चीज़ों को जो है चेक करें, अगर कोई खतरनाक चीज़ है उसे जो हम बाहर निकाल दें, क्योंकि आखिरकार ये जो हमारी लैंड है।
इसलिए हम लोग यहाँ पे जो लेपस है उसे अपने साथ ले जाएंगे। अगर ये सही में खतरनाक नहीं है तो हम इसे यहाँ पे छोड़ देंगे। डैनियल बोलते कि अगर आपको डाउट नहीं है यहाँ पे गॉडेस के ऊपर तो आखिरकार आप इसे अपने साथ क्यों ले जा रहे हैं। जिससे बंदा बोलता है कि देखो ये जो हमारे कंट्री का लॉ है तो इसे जो है तुम्हें मानना ही होगा। डैनियल बोलता है ठीक है लेकिन मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा। जिसपे बंदा बोलते हैं ठीक है तुम आ सकते हो। फिर नेक्स्ट सीन में ये लोग जो है यहाँ पे बग्गी से जो है निकल जाते हैं। तभी जो कैस्टीना होती है वो भी जो है यहाँ पे भाग के इनके जो है पीछे जा रही होती है। यहीं पे डैनियल सैरा को बोलता है कि तुम पहली बार बग्गी में सफर कर रही हो, कहीं तुम्हें दिक्कत तो नहीं हो रही। सैरा बोलती कि नहीं मुझे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हो रही, वैसे आपको जो है ठंड ना लग जाए इसलिए आप मेरे साथ जो ब्लैंकेट है उसे जो है शेयर कर लो। डैनियल कहता है ठीक है, और वैसे तुम भी जो है चिंता मत लो, यहाँ पे जो है सब कुछ ठीक हो जाएगा। सैरा कहती कि मुझे अपनी चिंता नहीं हो रही, मुझे बाकी बंदों की चिंता हो रही है, मेरी वजह से वो भी जो है खतरे में आ गए हैं। तभी डैनियल कहते कि तुम बिल्कुल टेंशन मत लो और शांत हो जाओ। फिर डैनियल जो होता है यहाँ पे सैरा को अपने गले से लगा लेता है और ये बोलता है कि जब मुझे टेंशन हुआ करती थी तो मेरी मम्मी भी ऐसा ही करा करती है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जो कैस्टीनिया होती है वो जो है यहाँ पे हेडमास्टर के पास पहुँच जाती है और ये बोलते कि हेडमास्टर मुझे जो आपसे बात करनी है। आज जो कमिश्नर के बंदे हैं वो जो है यहाँ पे आए थे और वो लोग यहाँ पे जो लेपस है उसे जो है पकड़ के ले गए हैं। हेडमास्टर बोलती कि देखो तुम शांत हो जाओ और यहाँ बैठ जाओ, चलो चाय पीते हैं पहले। फिर कैस्टीनिया जो होती है बैठ जाती है और यहाँ पे हेडमास्टर बोलते कि तुम चिंता मत लो, वो लोग जो लेपस है उसे जो मारने वाले नहीं है क्योंकि लेपस को गॉड की जो ब्लेसिंग है वो मिली हुई है। कैस्टीनिया बोलती कि फिर आखिरकार वो लोग उसे ले क्यों गए थे। हेडमास्टर बोलते कि जो कमिश्नर है वो जो अपनी मर्जी से यहाँ पे उसे नहीं ले गया था, उसे यहाँ पे जो कैरनन है उसने जो यहाँ पे उसे आदेश दिया था और तभी वो यहाँ पे उसको जो लेके आया था। लेकिन तुम चिंता मत लो, वो लोग लेपस को बिल्कुल भी नहीं मार सकते, अगर वो लोग मारेंगे तो खुद ही जो फंस जाएंगे। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम काइल को देखते हैं जो यहाँ पे डैनियल और कैस्टिलिया को कुछ बोल रहा होता है, लेकिन वो क्या बोलता है वो हमें पता नहीं चलता, वो हमें आके पता चलेगा। फिर नेक्स्ट सीन में हम रीना को देखते हैं जो यहाँ पे टीचर के पास आ जाती है और ये बोलती है क्या हम कुछ भी नहीं कर सकते। टीचर बोलती कि देखो अगर हमने अपनी बाउंड्री को क्रॉस किया तो हमारे ऊपर दिक्कत आ जाएगी। नेक्स्ट सीन में हम काइल को देखते हैं जो यहाँ पे डैनियल और कैस्टिलिया को लड़की के पास ले आता है और यहाँ पे लड़की बोलती कि अच्छा तुम जरूर कैस्टिलिया होगी।
एक
कैस्टिलिया बोलती कि हाँ। तभी यहाँ पे लड़की पूछती कि वैसे तुम कौन हो। डैनियल बोलता है कि मेरा नाम जो है डैनियल है और मैं यहाँ पे कैस्टिलिया के साथ में आया हूँ। फिर लेडी बोलती कि ठीक है, मुझे लगता है कि तुम लोग को भूख लगी होगी तो चलो पहले खाना खा लेते हैं। फिर यहाँ पे लड़की काइल को बोलती कि तुम जाओ और जो रिपोर्ट है उसे जो है सबमिट करा दो। फिर काइल चला जाता है।
फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते कि ये लोग यहाँ पे जो है खाना खा रहे होते हैं। लड़की बोलती कि तुम जो चाहो वो जो है खा सकते हो, ये जो है मेरी तरफ से भरपाई है क्योंकि मैंने तुमको यहाँ पे एकदम से बुला लिया, तुम लोग जो चाहो वो खा सकते हो। काइल बोलते कि मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ कि क्या कैस्टिलिया हमारे विलेज में नहीं रह सकती है? लेडी बोलती कि तुम चिंता मत लो, मैं यहाँ पे कल जो है पेपर वर्क कर दूंगी, फिर कैस्टिलिया तुम्हारे विलेज में रह सकती है। कैस्टिलिया बोलती कि मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, वरना मुझे शुरू में लगा था कि यहाँ पे जो सोल्जर हैं वो जो है मुझे ख़त्म करने की फिराक में आया है।
तभी
यहाँ पे लेडी बोलती कि ऐसा हो सकता था क्योंकि यहाँ पे तुम्हारी जो आंखें हैं वो जो है यहाँ पे बंदों को कंट्रोल कर सकती हैं और हम सभी को डाउट था कि तुमने विलेजर को जो है कंट्रोल कर रखा है, लेकिन मैं सही बताऊं तो मैंने आज से पहले तुमसे सुंदर लड़की कभी भी नहीं देखी है, तुम बहुत ज़्यादा ही सुंदर हो। तभी नेक्स्ट सीन में काइल जो होता है हेडमास्टर के पास पहुंच जाता है। तभी यहाँ पे रीना कहती है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। काइल बोलते हैं कि मुझे हेडमास्टर से जो है बात करनी है। फिर यहाँ पे लेडी बोलती कि मुझे उम्मीद है कि तुम्हें जो खाना है वो अच्छा लग रहा होगा, जिसपे कैस्टिलिया बोलती कि हाँ मुझे जो है खाना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। लेडी बोलती कि मैंने बहुत सारे जो लेमन्स है वो देखी है, लेकिन तुमसे यह सुंदर कभी नहीं देखी। तुम्हारे जो हेयर हैं, तुम्हारी जो स्किन है और तुम्हारी जो आंखें हैं वो कितनी सुंदर है, ऐसा लगता है कि उन्हें खा जाऊं। तभी हम देखते कि डैनियल और यहाँ पे कैस्टिलिया वो दोनों ही जो होते हैं बेहोश हो जाते हैं। नेक्स्ट सीन में यहाँ पे काइल कहते हैं कि मुझे आपको जो है एक बात बतानी है। तो हेडमास्टर बोलते कि ठीक है बताओ। काइल बोलते कि आपने सुना ही होगा कि हाल ही में जो गैलिया है वहाँ से जो बंदे हैं वो गायब हो रहे थे। तभी रीना कहती कि तुम सही कह रहे हो, मैंने भी जो है उन्हें ढूंढने की कोशिश करी लेकिन मैं कोई भी क्लू जो है नहीं ढूंढ पाई, लेकिन आखिरकार तुम कहना क्या चाहते हो। जिस पे काइल बोलते कि वो सभी गैलिया में जो रहते थे और यहाँ पे एक मेज ने उनको जो है कंट्रोल कर रखा था और ये बात 300 साल पहले की है।
और
यहाँ पे जो इंसान है वो जो है इतना लंबा नहीं जी सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो इंसान ऐसा जी सकता है उसने जरूर अपनी बॉडी को चेंज किया होगा जिससे अब जो है वो जिंदा है, लेकिन अब उसका जो इंटरेस्ट है वो जो है लेमस में आ चुका है, इसलिए हमें जल्दी से कुछ ना कुछ करना होगा। हमारे पास जो है बिल्कुल भी टाइम नहीं है, हमें जो है चलना चाहिए। तभी हेडमास्टर बोलती कि मैं अपने स्टूडेंट को इसमें घसीटना नहीं चाहती थी, लेकिन हमें ये सब करना ही होगा। नेक्स्ट सीन में उस लेडी को देखते हैं जो कहती कि मैं यहाँ पे कब से एक लेमस को जो है ढूंढ रही थी और फाइनली तुम मुझे मिल गई, तुम्हारी जो स्किन है वो जल्दी ही मेरी हो जाएगी, इसलिए मुझे लगता है कि सबसे पहले मुझे तुम्हारी जो स्किन है उसे जो है अलग करना चाहिए। तभी जो डैनियल है वो जाग जाता है और ये बोलता है कि आखिरकार तुम क्या कर रही हो, तुमने जो है यहाँ पे बहुत सारे जो मैजिक सर्कल है वो भी जो है बना रखे हैं, इसका ये मतलब है कि तुमने बहुत सारे बंदे को मारा है, बताओ तुमने कितने बंदों को मारा है। जिसपे लेडी बोलती कि मैंने किसी को नहीं मारा, मैंने यहाँ पे जो लिजार्ड है उन्हीं का जो है इस्तेमाल किया है। डैनियल बोलते कि मुझे पता है कि यहाँ पे तुम जो है झूठ बोल रही हो।
इसलिए मैं तुमसे फिर पूछता हूँ कि बताओ तुमने कितने बंदों को मारा है। तभी यहाँ पे ये लेडी कहती कि तुम कोई इंसान नहीं हो ना, वैसे मैंने यहाँ पे जो है सौ इंसानों को मारा था, जिसके बाद मैं रुक गई और वो सभी जो है बहुत ज़्यादा सुंदर थे। उन सभी को मैंने अपने हाथों से जो है कलेक्ट किया था और उन सभी को मैंने यहाँ पे रखा है। तुम मेरे हाथ और मेरे पैर को देख पा रहे होगे जो एक बीस्ट के हैं और साथ ही जो मेरी स्किन है वो जो है एक एल्फ की है। लेकिन अब टाइम आ गया है इसको जो है अपडेट करने का, इसलिए मैं यहाँ पे इसे अब अपडेट करूंगी। डैनियल कहता है कि तुमने अपनी यहाँ पे जो है खुशी के लिए दूसरे बंदों की जान को ले लिया, जिस पे लेडी बोलती कि तुम्हें तो मेरी तारीफ करना चाहिए, मैं यहाँ पे इतनी जो है सुंदर बन गई, तुम्हें पता नहीं कि मैंने यहाँ पे कितने बंदों के ऊपर सर्च किया तब जाके मैं यहाँ पे पहुँच पाई। तभी जो कैस्टिलिया होती है वो भी जाग जाती है और ये बोलती कि तुमने गलत किया, वो सही बंदे तुमसे जो हेल्प मांगने आए होंगे और तुमने यहाँ पे उनकी जान ले ली। लेडी बोलती कि देखो वो सभी यहाँ पे जो मुश्किल भरी ज़िंदगी है वो जी रहे थे और आगे चल के वो बूढ़े ही हो जाते, इसलिए मैंने जो है उनकी हेल्प करी और उनकी चीज़ों को अपने पास रख लिया ताकि वो लोग हमेशा के लिए यहाँ पे जो है खुश हो जाएं। डैनियल बोलते कि तुमने कुछ ज़्यादा बकवास कर ली, तुम्हारा मुंह बहुत ज़्यादा बड़ा है। तभी डैनियल यहाँ पे जो एक चीज़ को निकालता है और ये बोल बोलते कि ये जो एक मैजिक ट्रांसमीटर है, तुम्हारी जो बात है वो जो सही बंदों ने सुन ली है। तभी यहाँ पे सही बंदे जो आ जाते हैं। तभी रीना यहाँ पे इन दोनों के पास आती है और ये बोलती कि मुझे बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा कि तुम दोनों यहाँ पे जो चारा है वो बनने के लिए तैयार हो गए। हेडमास्टर बोलते कि मुझे माफ़ करना, मैंने जो तुम लोगों को इसमें जो घसीट लिया। फिर डैनियल कहता है कि तुमने यहाँ पे बंदों को जो है किडनैप किया और साथ ही उनको जो है ख़त्म कर दिया और उनकी बॉडी का इस्तेमाल किया, तुम्हारे ऊपर तो बहुत ज़्यादा ही जो है कार्रवाई चलेगी। तभी रीना कहती कि तुम जैसी लड़की को तो यहाँ पे जीने का कोई हक नहीं, तुम्हें जो है ख़त्म कर देना चाहिए। लेडी बोलती कि तुम लोग ऐसा इसलिए बोल पा रहे हो कि तुम लोग जो है सुंदर हो, लेकिन मैं इतनी सुंदर नहीं हूँ। तुम सभी को जो है खूबसूरती का जो वरदान है वो मिला हुआ है, लेकिन जब मैं छोटी थी तो मैं बहुत ज़्यादा ही बदसूरत थी। यहाँ पे सभी लोग जो है मुझसे सुंदर थे, लेकिन जिसके बाद मुझे मेरी पावर का पता चला और जिसके बाद मैंने अपने आप को लगातार सुंदर सुंदर बनाती गई और अभी जो है बहुत ज़्यादा सुंदर बनाऊंगी। तुम लोग को पता भी नहीं होगा कि मैंने कितनी जो है मेहनत की है। मैंने पूरे तीन सौ साल इसके ऊपर जो है रिसर्च किया और यहाँ पे अपने आप को जो है इतना सुंदर बनाया और अब तुम लोग मुझे रोक नहीं सकते हो, चुपचाप से मुझे लेमस दे दो। और जिसके बाद ये लेडी जो होती है बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और यहाँ पे एक मॉन्स्टर में बदल जाती है। रीना बोलती है कि आखिरकार ये सब क्या हो रहा है इस दुनिया के अंदर। इस पर डैनियल बोलते हैं कि इस लड़की ने यहाँ पे जो बॉडीज है उनको जो फ्यूज कर रखा है और इसने यहाँ पे एक अलग तरीका का जो मैजिक है उसका जो इस्तेमाल किया है ताकि ये सभी चीज़ों को मिला के एक जो बॉडी है उसको जो है बना सके। रीना बोलती कि ये तो इम्पॉसिबल है, आखिरकार इसने कितने बंदों का सेक्रीफाइस किया होगा इसके लिए। तभी लेडी बोलती कि देखो मैं कितनी सुंदर हूँ और कितनी बड़ी हूँ, मैंने यहाँ पे सभी चीज़ों को जो है ठीक कर दिया, जितनी भी जिंदा चीज़ें हैं वो सभी अब जो मेरे अंदर हमेशा के लिए रह जाएंगी और तुम सभी को मुबारक हो, तुम सभी मेरी बॉडी का जो है एक पार्ट बनने वाले हो। और ये जो हमला कर देती है, लेकिन रीना इसके हाथों को काट देती है।
तभी डैनियल बोलता है कि तुम लोग जो है बाहर चले जाओ, मैं इसे संभाल लूँगा। तभी यहाँ पे टीचर कहती है कि लगता है कि ये बंदा यहाँ पे जो किसी मैजिक का इस्तेमाल करने वाला है, क्योंकि इसने यहाँ पे एक एक्स्ट्रा जो मैजिक सर्कल है उसे जो है बना रखा है। लगता है कि एक बैरियर लगाने वाला है। फिर डैनियल यहाँ पे लेडी से पूछता है क्या तुम खुश हो? लेडी बोलती है कि तुम्हें बिल्कुल भी एहसास नहीं है क्योंकि तुम मेरी तरह नहीं हो, तुम जो है खूबसूरत हो लेकिन मैं खूबसूरत नहीं हूँ, तो तुम्हें पता नहीं चलेगा। डैनियल बोलते कि जो ट्रू ब्यूटी है वो यहाँ पे चेहरे से दिखाई नहीं देती, वो बंदों के कर्मों से जो है दिखाई देती है, लेकिन तुम यहाँ पे सिर्फ अपने चेहरे के ऊपर ही ध्यान दे रही थी। और ये कहते हुए डैनियल अपने मैजिक का इस्तेमाल करता है और लेडी को खत्म कर देता है। नेक्स्ट सीन में हम कैस्टिलिया को देखते हैं जो पढ़ने की कोशिश कर रही होती है। डैनियल बोलते हैं कि तुम एक ब्रेक ले सकती हो। फिर कैस्टिलिया किताब को रख देती है और ये कहते हैं कि पढ़ाई सही में जो है सरदर्द कर देती है। डैनियल कहते हैं कि अगर तुम्हें यहाँ पे जो विलेजर है उनको अपनी बात समझानी है तो तुमको यहाँ की जो लैंग्वेज है उसे जो है सीखना होगा। अभी जो है सिर्फ तुम्हें पढ़ने में ही दिक्कत हो रही है, लेकिन बाद में तुम्हें लिखने में भी दिक्कत होगी। मैं तो इंतजार कर रहा हूँ कि तुम यहाँ पे क्या लिखोगी। तभी रीना यहाँ पे आ जाती है और ये बोलती कि बताओ तुम्हारी जो पढ़ाई है वो कैसी चल रही है, जिस पर डैनियल बोलते कि इसने काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया है, अब ये धीरे धीरे यहाँ पे जो पढ़ना भी सीख रही है।
तभी जिस
इस पर रीना बोलती कि शायद से तुम्हारे जो टीचर है वो काफ़ी अच्छे हैं, इसलिए तुम इतनी जल्दी सीख पा रही हो। तभी कैस्टिलिया बोलती कि मैं तो आपसे और भी ज़्यादा इंप्रेस हो गई, आप जो है यहाँ पे कब से ये जो पढ़ाई है ये कर रही थी, मुझे तो अभी जो है थोड़ा टाइम ही हुआ है और मेरे जो है सर में दर्द हो गया। तभी नेक्स्ट सीन में काइल और यहाँ पे हेडमास्टर आ जाते हैं।
काइल
काइल बोलते कि मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं जल्दी नहीं आ पाया। जिस पर डैनियल बोलते हैं कोई बात नहीं, मुझे पता है कि आप काफ़ी जो है बिजी होंगे। तभी काइल बोलते कि मुझे माफ़ कर दीजिएगा, मुझे आपको इन सब चीज़ों में जो है घसीटना पड़ा। अब काइल का झुका हुआ सर देख के यहाँ पे कैस्टिलिया जो शौक में जाती है और ये बोलती कि प्लीज अपना जो सर है उसे जो उठा लीजिए, यहाँ पे मुझे अब कोई दिक्कत नहीं है।
आप
डैनियल कहता है कि वैसे मैं खुद भी सरप्राइज हो गया था जब आपने मुझे पहली बार इस मिशन में आने का मौका दिया। काइल बोलते कि ये पूछते हुए तो मुझे भी दिक्कत हो रही थी। डैनियल बोलते कोई बात नहीं, वैसे भी हमें कोई दिक्कत नहीं हुई है।
तभी
जो काइल होता है वो इनको कागज देता है और ये बोलते हैं कि जो पहला वाला कागज है उसके अंदर तुम्हारी जो परमिशन है वो है और दूसरे कागज के अंदर तुम्हारा जो नेम है उसे रजिस्टर कर दिया गया है। अब इसके साथ तुम जहाँ चाहो वहाँ पे जो है घूम सकती हो। यहाँ पे कैस्टिलिया खुश हो जाती है और ये डैनियल कहती है कि ये बंदा कितना जो है अलग लग रहा है पहले से। जिस पर डैनियल कहता है कि तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। तभी हेडमास्टर कहते हैं कि कोई तुम्हारा इंतजार कर रहा है मिलने के लिए। फिर नेक्स्ट सीन में यहाँ पे ये लोग जो एक बंदे के पास आ जाते हैं जिसका नाम डेंजल होता है। डेंजल यहाँ पे डैनियल को देख के बोलते हैं कि तुमसे मिलके जो है खुशी हुई, मैंने सोचा भी नहीं था कि तुम मुझे यहाँ पे जो है मिल जाओगे। तभी यहाँ पे कैस्टिलिया कहती है कि मुझे आपसे मिलके खुशी हुई, मेरा नाम जो है कैस्टिलिया है। डेंजल बोलता है कि अच्छा, मैंने जो आपके बारे में सुना है, मेरी मॉम आपके बारे में जो लिखती रहती है। डैनियल बोलते कि जो डेंजन है वो जो है मैगरू का जो है बेटा है।
यहीं पर डेंजल कहता है क्यों ना हम लोग जो शहर है उसे जो है घूम ले। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि ये सभी जो होते हैं शहर को घूमने के लिए आ जाते हैं। तभी यहाँ पे एक लड़के का एक फल गिर जाता है। फिर कैस्टिलिया उसको देने जाती है, लेकिन वो लड़का और बाकी बंदे भी डर जाते हैं। जिसके कैस्टिलिया यहाँ पे हंसते हुए डैनियल को बोलती है कि डैनियल, हमें बाकी जो विलेजर है उनके लिए जो गिफ्ट है वो खरीदना चाहिए। तभी डैनियल कहता है कि तुम चिंता मत लो, मैं तुम्हारे लिए इसको वापस कर दूंगा। कैस्टिलिया कहते हैं कि आपका शुक्रिया। नेक्स्ट सीन में ये सभी यहाँ पे जाने के लिए जो तैयार होते हैं। डैनियल बोलता है कि आपका शुक्रिया, आप लोगों ने जो भी कुछ हमारे लिए किया था। तभी यहाँ पे जो डैजन होता है ये बोलते हैं कि वैसे क्या तुम यहाँ पे हमारी जो एकेडमी है उसे ज्वाइन करना चाहोगे, क्योंकि हेडमास्टर ने मुझे अभी बताया कि तुम काफ़ी अच्छा जो मैजिक है वो कर लेते हो, तो मैं नहीं चाहता कि गांव में रह के तुम्हारा जो यहाँ पे टैलेंट है वो जो है बेस्ट हो जाए। डैनियल बोलते हैं कि मुझे आपका ऑफर काफ़ी अच्छा लगा, लेकिन मैं यहाँ पे अभी जो विलेजर के पास रहना चाहता हूँ क्योंकि मुझे उनकी रक्षा करनी है। डेंजल बोलता है लेकिन अगर तुम्हें टाइम मिले तो इसके बारे में सोचना, और साथ ही अगर तुम चाहते हो कि विलेजर खुश रहे तो तुम्हें जो उनके हाल पर उनको छोड़ देना चाहिए ताकि वो अपनी रक्षा खुद कर सके। नेक्स्ट सीन में ये लोग जो बग्गी में जा रहे होते हैं। तभी यहाँ पे रीना कहती है क्या तुम डेंजल के बारे में सोच रहे हो, तो जिसपे ये बोलता है कि हाँ। डैनियल कहता है कि मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया हूँ क्योंकि यहाँ पे मैं एकेडमी भी जाना चाहता हूँ और साथ ही मैं विलेज में भी रहना चाहता हूँ क्योंकि यहाँ पे जो विलेजर है वो मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। तभी रीना कहती है कि देखो मुझे पता है कि तुम विलेज से काफ़ी प्यार करते हो, लेकिन अगर तुम विलेज में रहोगे तो यहाँ पे तुम ज़्यादा कुछ नहीं सीख पाओगे। लेकिन साथ ही ये बात भी है कि यहाँ पे अगर तुम एकेडमी में गए तुम जो है बहुत सारी चीज़ें सीख पाओगे, लेकिन अगर तुम विलेज में रहोगे तो यहाँ पे जो विलेजर है उनकी जो है रक्षा कर सकते हो। तभी नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि यहाँ पे एक बंदा जंगल में होता है और उसको यहाँ पे बहुत सारे मॉन्स्टर दिखाई देते हैं।
हो।
फिर हमें एल्फ दिखाया जाता है जिसके पास एक मॉन्स्टर आ चुका होता है और एल्फ बहुत ज़्यादा ही डरा हुआ होता है, लेकिन तभी जो मॉन्स्टर होता है वो जो होता है एल्फ को मार देता है। और यहाँ पे हम देखते हैं कि बहुत सारे और मॉन्स्टर आ जाते हैं और यहीं पे हम एक और एल्फ को देख पाते हैं जिसको मॉन्स्टर घेर लेते हैं और ये लोग इसके ऊपर हमला कर देते हैं। फिर नेक्स्ट सीन में हम बहुत सारे जो मॉन्स्टर हैं उनको जो है मरे हुए देखते हैं। नेक्स्ट सीन में हम क्रिस्टीना को देखते हैं जो यहाँ पे बंदों को ट्रेनिंग करवा रही होती है और यहीं पे डैनियल भी यही काम कर रहा होता है। तभी हम यहाँ पे सैरिया को देखते हैं जिसके ऊपर जो बच्चे होते हैं वो बैठ जाते हैं। अब ये देख के सैरिया बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और बच्चों का पीछा कर रही होती है। तभी जो डैनियल होता है वो भी जो है इसको देख लेता है और ये कहता है कि मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि यहाँ पे जो सीरियल है वो जो है यहाँ पे विलेज का पार्ट बन गई है। तभी कैस्टिलिया जो होती है डैनियल के पास आती है और ये बोलती कि मुझे तुमसे जो है एक फेवर चाहिए।
तो
डैनियल बोलता है कि बताओ तुम्हें मुझसे क्या फेवर चाहिए। तो यहाँ पे कैस्टिलिया कहती कि मुझे जो जंगल है उसे जो है घूमने के लिए जाना है, तो क्या तुम यहाँ चलोगे? डैनियल कहता है कि आखिरकार तुम्हें जंगल में ही क्यों जाना है, जिसपे कैस्टिलिया कहती है क्योंकि यहाँ पे मैंने सुना है कि बहुत सारे जो मॉन्स्टर हैं वो जो है जंगल में अपीयर हो रहे हैं, मुझे जो है उनको चेक करना है।
जिस
फिर डैनियल बोलता है कि देखो जो जंगल है वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, इसलिए जब तक तुम्हारे पास एक अच्छा सा रीजन नहीं होगा मैं तुमको जंगल में नहीं ले जा सकता हूँ।
तो
कैस्टिलिया बोलती कि मेरे पास रीजन है, असल में यहाँ पे जो एल्बर्ट है वो जो है अपने पिग को यहाँ पे अच्छे से खाना नहीं खिला पा रहा है, क्योंकि जो पिग खाना खाते हैं वो जंगल में पाया जाता है, लेकिन जंगल में मॉन्स्टर होने के कारण एल्बर्ट उनको नहीं ले जा पा रहा।
तो
बताओ क्या ये रीजन तुम्हारे लिए काफ़ी रहेगा? तो यहाँ पे डैनियल बोलता है कि हाँ ये रीजन मेरे लिए काफ़ी रहेगा। फिर नेक्स्ट सीन में हम एल्बर्ट और बाकी बंदों को देखते हैं जो यहाँ पे पिग के साथ जंगल में आ चुके होते हैं। फिर एल्बर्ट सभी बंदों को बोलते हैं कि सभी बंदे चौकन्ने रहना, और यहाँ पे पिग जो होते हैं अपना खाना खाना शुरू कर देते हैं, लेकिन एक पिग झाड़ियों के अंदर घुस जाता है। तभी एक जो सोल्जर होता है वो जो होता है पिग को देख लेता है और उसका पीछा कर रहा होता है, लेकिन एकदम से यहाँ पे जो पिग की बॉडी होती है वो बाहर आ जाती है और पिग बहुत बुरी तरह से घायल होता है, उसके ऊपर पंजों के निशान भी होते हैं। तभी एकदम से बड़ा सा जो मॉन्स्टर होता है वो इसके ऊपर हमला करने वाला होता है, लेकिन यहाँ पे जो एल्बर्ट होता है वो उस मॉन्स्टर के ऊपर हमला कर देता है और उसको बेहोश कर देता है। लेकिन तभी दूसरा जो मॉन्स्टर होता है वो यहाँ पे आ जाता है और वो एल्बर्ट के ऊपर ही हमला कर देता है और एल्बर्ट घायल हो जाता है। एल्बर्ट की चीख सुन के डैनियल और जो बाकी बंदे होते हैं वो यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ पे जो डैनियल होता है वो अपने मैजिक का इस्तेमाल करता है और जो मॉन्स्टर होता है उसकी मुंडी को बीच में से काट देता है। फिर ये लोग जो है मॉन्स्टर को मार देते हैं।
है।
तभी यहाँ पे कैस्टिलिया कहती है कि आखिरकार ये सब क्या हो रहा है। डैनियल बोलते हैं कि यहाँ पे जो भी कुछ हुआ है तुम विलेजर को मत बताना। फिर नेक्स्ट सीन में ये जो होते हैं एल्बर्ट को लेके आ जाते हैं और यहाँ पे सभी बंदे इंतजार कर रहे होते हैं डॉक्टर के बाहर आने का। फिर डॉक्टर बाहर आ जाता है और ये बोलता है कि एल्बर्ट अब जो है ठीक है, लेकिन अभी भी उसे जो है आराम करने की जरूरत है। तभी डैनियल बोलता है कि मैं जंगल के अंदर जाके जो चीजें हैं उनको जो है चेक करके आना चाहता हूँ। फिर डैनियल की मास्टर बोलते कि नहीं तुम ऐसा नहीं कर सकते, अगर तुमने यहाँ पे जंगल के अंदर जाके जो मॉन्स्टर है उनको मारा तो यहाँ पे जो नेचर है उसे जो है दिक्कत हो जाएगी और हम सभी को नेचर के साथ ही रहना है, और वो जो मॉन्स्टर है वो जो है यहाँ पे नेचर का ही पार्ट है, इसलिए हम सभी को यहाँ पे जो उन्हें नहीं मारना चाहिए। डैनियल बोलता है ठीक है मैं समझ गया, लेकिन मैं उनको मारने के लिए नहीं जा रहा, मैं सिर्फ उनको चेक करने के लिए जा रहा हूँ, तो प्लीज़ आप जो है मुझे परमिशन दे दीजिए। मास्टर बोलती है ठीक है, लेकिन तुम अकेले नहीं जाओगे। तभी कैस्टिलिया खड़ी होती है और ये बोलती कि मैं जाऊंगी, जिसपे एक बंदा बोलते कि नहीं तुम नहीं जा सकती। फिर कैस्टिलिया बोलती कि आखिरकार मैं क्यों नहीं जा सकती, जिसपे बंदा बोलता है क्योंकि यहाँ पे हमने जो एकेडमी है उससे जो है तुम्हारी जिम्मेदारी ली हुई है, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो आखिरकार हम एकेडमी को क्या जवाब देंगे। तभी यहाँ पे जो सैरा होती है ये बोलती है ठीक है मैं यहाँ पे मास्टर डैनियल के साथ जाऊंगी, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास कार साइज है और मैं मैजिक का भी इस्तेमाल कर सकती हूँ, मैं इनके काम आ जाऊंगी। जिस पे एल्डर बोलते हैं कि ठीक है तुम जो है यहाँ पे जा सकती हो, तुम दोनों जाओ और जंगल में चेक करके आओ।
नेक्स्ट
इनमें यहाँ पे डैनियल और सैरा जो होते हैं जंगल की तरफ जा रहे होते हैं। यहीं पे डैनियल बोलते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा टाइम हो गया इस तरह से जो है अकेले आए हुए। सैरा बोलती कि हाँ बिल्कुल।
तभी
ये सैरा होती है वो शर्माने लग जाती है, लेकिन वो फिर कहती है कि मुझे कंट्रोल करना होगा अपने आप को क्योंकि मुझे डैनियल के काम आना है। तभी ये लोग जो है जंगल के सामने आ जाते हैं, लेकिन तभी कैस्टिलिया इनको जो है गुड मॉर्निंग विश करती है। फिर सीन चेंज होता है और हम देखते हैं यहाँ पे डैनियल और जो बाकी बंदे हैं वो जो है मोस्टर से फाइटिंग कर रहे हैं।
कि
फिर से हमें जो है पास्ट का सीन दिखाया जाता है।
यही
यहीं पे डैनियल जो होता है कैस्टिलिया को बोलता है कि जो विलेजर है उन्होंने जो है तुम्हें यहाँ पे आने से मना किया था, तो आखिरकार तुम यहाँ पे क्यों आई हो? कैस्टिलिया कहती कि तुमने कहा था कि ये जो विलेज है ये जो है तुम्हारा है और तुम्हें इसकी जिम्मेदारी लेनी है, लेकिन ये विलेज मेरा भी है, मुझे भी इस विलेज से प्यार है, इसलिए मुझे इसकी हेल्प करनी होगी और मुझे ये भी पता है कि वो मॉन्स्टर कितने स्ट्रॉन्ग होंगे, इसलिए मैं तुम्हारे साथ चलना चाहती हूँ। फिर डैनियल बोलता है ठीक है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि ये सभी फिर से जो मॉन्स्टर होते हैं उनको जो है मारना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन तभी इनके पास एक मंकी मॉन्स्टर आ जाता है। तभी जो सैरा होती है वो जो है फल लेके चली जाती है और यहाँ पे वो फल को खिला देती है। ये देख के तो कैस्टिलिया चौंक जाती है। तभी कैस्टिलिया देखती है कि डैनियल के पास बहुत सारे मंकी के जो बच्चे हैं वो आ चुके हैं। तो यहाँ पे कैस्टिलिया बोलती है क्या ये बच्चे तुमसे डर नहीं रहे?
जिस
फिर डैनियल बोलता है कि इसके बारे में तो मुझे भी नहीं पता, इन बच्चों को मुझसे डरना चाहिए, लेकिन ये लोग मुझसे डर ही नहीं रहे। फिर नेक्स्ट में हम देखते कि ये सभी मिलके जो खाना है वो जो है खा रहे होते हैं। यहाँ पे कैस्टिलिया बोलती क्या तुम दोनों को इससे डर नहीं लग रहा? जिसमें सैरा बोलती कि तुम्हें पता नहीं क्या मैं भी एक मोस्टर ही हूँ। कैस्टिलिया बोलती कि तुम कितनी अच्छी मोस्टर हो सैरा, अगर तुम्हारी तरह सारे मोस्टर हो जाएं तो हमें लड़ाई करने की जरूरत ही न पड़े। सैरा बोलती कि तुम्हारा शुक्रिया। फिर यहाँ पे सैरा कहती कि शायद से इन मोस्टर को भूख लगी थी, इसलिए यहाँ पे ये लोग हमारे ऊपर हमला करते और हमारा जो खाना है उसे जो है छीन लेते, लेकिन उससे पहले मैंने इनको खाना दे दिया।
तभी
तभी कैस्टिलिया जो है खाना खा रही होती है। सैरा कहती है कि तुम खाना खाते वक्त कितनी प्यारी लगती हो, क्या तुम मुझे बताओगे कि आखिरकार तुम इतनी प्यारी कैसे लगती हो? अगर तुम मुझे बता दोगी तो हो सकता है कि ये जो है मेरी हेल्प करे और मैं भी जो है बहुत ज़्यादा प्यारी लगूं और यहाँ पे मुझे मेरा जो हस्बैंड है वो भी जो है मिल जाए।
तभी
डैनियल बोलता है कि तुम्हें इसकी कोई जरूरत नहीं है, तुम पहले से ही बहुत ज़्यादा प्यारी हो। तो ये सुनते ही यहाँ पे सरिया जो होती है बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और ये बोलती है कि शायद से डैनियल मुझे जो है पसंद करते हैं।
तभी
एक जो परी होती है एक बोल में आ जाती है और यहाँ पे कहती है कि भाग जाओ। फिर ये लोग जो होते हैं यहाँ पे लड़ने के लिए तैयार होते हैं क्योंकि यहाँ पे जो मोस्टर है वो आ चुका है।
फिर ये
सभी जो होते हैं मिलके यहाँ पे जो मोस्टर है उनसे जो है फाइटिंग कर रहे होते हैं।
तभी
डैनियल के पास यहाँ पे जो है दो मोस्टर आ जाते हैं। डैनियल बोलते हैं कि मेरे माता पिता ने मुझे ये जो बॉडी है ये जो है गलत दे दी, मुझे काफी बुरा लग रहा है।
फिर
डैनियल जो होता है अपनी पावर का इस्तेमाल करता है और यहाँ पे जो ड्रैगन का हाथ होता है उसे ले आता है और मोस्टर को खत्म कर देता है। डैनियल बोलता है कि ड्रैगन पावर के साथ ये बड़ा आसान है, जिसकी वजह इन सभी ने यहाँ पे जो सारे मोस्टर हैं उनको जो है खत्म कर दिया होता है। फिर ये परी पूछते कि तुम ठीक तो हो ना, तो परी बोलती कि हाँ मैं ठीक हूँ, आप सभी का शुक्रिया मेरी जो है जान बचाने के लिए।
पूछ फिर
डैनियल बोलता है कि आखिरकार ये मोस्टर तुम्हारे पीछे कैसे पड़ गए थे, तो परी बोलती कि पता नहीं, एकदम से ये मोस्टर मेरे पीछे पड़ गए और मैंने भागना स्टार्ट कर दिया। डैनियल कहता है इसका ये मतलब कि जो जंगल है उसके अंदर चेंज आ रहा है, यानी कि बहुत सारे जो खतरनाक मोस्टर हैं वो जो है यहाँ पे बस आने वाले ही हैं।
तभी
जो कैस्टिलिया है ये बोलती कि अगर तुम मुझे यहाँ बता दो कि आखिरकार यहाँ पे क्या हो रहा है, तो हम तुम्हारी हेल्प कर सकते हैं। तभी इन सभी को एहसास होता है कि यहाँ पे बहुत सारे बंदों ने इनको जो है घेर लिया है। फिर डैनियल कहता है कि तुम लोग लड़ाई बिल्कुल मत करना, और ये अपने हथियार को नीचे रख देता है। तभी एकदम से यहाँ पे जो सारे एल्फ होते हैं वो जो होते हैं सामने आ जाते हैं। अब दोस्तों यहीं पे ये एपिसोड खत्म हो जाता है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।